Hello everyone, welcome back to my channel my life and shopping. मैं हूं आकृति। कैसे हैं आप सब लोग, मेरे साथ comment में ज़रूर शेयर करिएगा। और हाँ, मैं आ चुकी हूँ अपने home town Muzaffarpur. Last vlog मेरा ट्रैवल vlog अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और साथ ही मेरे चैनल पर जाकर आप स्क्रॉल करके भी वीडियो को देख सकते हैं। इससे पहले मैं आपके साथ shopping, अनबॉक्सिंग और मेकअप videos share करती थी, जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया है। तो मैं आ चुकी हूँ अपने होम टाउन और वहाँ वहाँ से मैं आपके साथ कुछ vlog videos share करूँगी। अभी जा रही हूँ मैं अपने फ्लैट पे। मेरा नया फ्लैट है, Unfurnished फ्लैट है, three BHK, तो, तो उसका hometour मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए मेरे साथ। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करूँ ज़रूर कर लीजिए मेरी नई नई videos देखने के लिए। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे like करना मत भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं फ्लैट पे।
दोस्तों, अपने मम्मी पापा के घर से मेरे अपने पर्सनल फ्लैट की दूरी अगर मैं शॉर्टकट रास्ते से जाती हूँ तो लगभग पाँच से सात मिनट की है और मैं बस अब पहुँच ही चुकी हूँ। मेरे अपार्टमेंट के जस्ट सामने दुर्गा माता का मंदिर है और साथ ही साथ हनुमान जी का भी मंदिर है। तो सुबह सुबह उठ के आसानी से जैसे ही मैं अपने किचन से या फिर मास्टर बेडरूम के बालकनी से निकलती हूँ तो मंदिर का दर्शन हो जाता है। देखिए माँ दुर्गा का मंदिर है और यहाँ पर हनुमान जी विराजमान हैं। मेरे फ्लैट से आसपास का व्यू जो है वो काफ़ी अच्छा है। देखिए मंदिर के जस्ट अपोजिट साइड में ये अपार्टमेंट है जिसमें मैंने फ्लैट लिया है और घर का पिक्चर जहाँ पर मैंने मेंशन किया है वही मेरा फ्लैट है। और ये मेन डोर है, ये अभी बंद है तो कोई रहता नहीं है इसमें, तो मैं इसे ओपन कर लेती हूँ। देखिए ओपन करने के बाद ये डाइनिंग हॉल में इंटर करते हैं। डाइनिंग हॉल काफ़ी बड़ा है, सामने में वॉश बेसिन लगा हुआ है और वहाँ से किचन आपको दिख रहा होगा। और तीनों रूम जो है three BHK flat है ये, तीनों रूम कुछ इस तरीके से आमने सामने हैं। देखिए तो चलिए मैं डोर को यहाँ पर लॉक कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको room tour देती हूँ। दोस्तों मैं वॉइस ओवर इसीलिए कर रही हूँ क्योंकि खाली घर है, इसमें अगर साथ के साथ मैं बोलती जाती तो आपको आवाज़ काफ़ी गूंजता हुआ सुनाई देता, क्लियर वॉइस नहीं आता, इसीलिए मैंने पहले वीडियो शूट कर लिया है, उसके बाद मैं आपको वॉइस ओवर करके आपसे बात कर रही हूँ। तो चलिए दोस्तों डाइनिंग हॉल से किचन की तरफ सबसे पहले चलते हैं। यहाँ पर ये डाइनिंग स्पेस है डाइनिंग टेबल के लिए और इधर ही से किचन का यहाँ पर रास्ता बना हुआ है जाने का। काफ़ी लंबा किचन है और चौड़ाई भी इसकी अच्छी खासी है। प्लेटफॉर्म मैंने थोड़ा सा हल्का सा एल शेप में बनवाया है।
और किचन से ओपन बालकनी है यहाँ पर। बालकनी से आप बाहर का व्यू देख सकते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से। सामने दोस्तों एटीएम भी है, तो मार्केट भी है आसपास में, स्कूल भी है सामने। और यहाँ पर वो देखिए वो मंदिर आपको दिख रहा होगा, तो वो मंदिर है। तो सुबह सुबह मंदिर का दर्शन भी हो जाएगा यहाँ से। और उसके बाद चलिए अब डाइनिंग हॉल में फिर निकलते हैं किचन की तरफ से। किचन से निकलने के बाद यहाँ पर फिर डाइनिंग हॉल में चले आएंगे और मैं आपको फर्स्ट बेडरूम दिखाती हूँ यहाँ पे। तो ये मेरा फर्स्ट बेडरूम है। इसमें अभी हाल ही फ़िलहाल में मैंने वार्डरोब बनवाया है, क्योंकि फ्लैट खाली रहता है तो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो मैंने सोचा कि इसे रेंट पर दे दूँगी। तो वार्डरोब वगैरह इसमें था नहीं, वो तो खुद ही बनवाना पड़ता है। तो वार्डरोब मैंने एक बनवा दिया कि जो भी रेंटर अगर आएंगे तो उन्हें असुविधा नहीं हो, तो इसलिए मैंने वार्डरोब बनवाया। ये फर्स्ट बेडरूम है और यहाँ पे एक खिड़की दी हुई है, इससे भी ये नॉर्थ साइड है तो यहाँ से भी नज़ारा अच्छा खासा मिल जाता है व्यू। और थर्ड फ्लोर पे है तो दोस्तों हवादार है, काफ़ी अधिक रोशनी भी आती है। और सामने रेलवे गुमटी है, आप देख सकते हैं। मैं आपको जूम करके थोड़ा सा दिखा देती हूँ। देखिए 1600 स्क्वायर फीट में आ, मेरा ये three BHK flat है। और तीनों रूम जो तीनों बेडरूम है इनकी लंबाई चौड़ाई काफ़ी अच्छी है, खासी लंबाई चौड़ाई है, स्पेशियस है काफ़ी। डाइनिंग कम लिविंग रूम काफ़ी स्पेशियस है। और ये दोस्तों सेकंड बेडरूम है। इस बेडरूम से एक बालकनी खुलती है नॉर्थ साइड में। देखिए इस डोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर बालकनी भी काफ़ी अच्छी खासी लंबाई चौड़ाई में दी हुई स्पेशियस बालकनी है। तो अभी तो हम लोग कोलकाता में रहते हैं, तो ट्रांसफरेबल जॉब है मेरे हस्बैंड का, तो ये फ्लैट तो अभी फ़िलहाल खाली ही है। देखते हैं जब ट्रांसफ़र होगा अगर हमारे होम टाउन में तो फिर यहाँ रहेंगे। और यहाँ से भी व्यू काफ़ी अच्छा खासा है और हवादार है। और एल शेप में ये अपार्टमेंट बने हुए हैं, तो ये एक दूसरा इसका बिल्डिंग है सामने के ईस्ट साइड से इस तरीके से। और काफ़ी घनी बस्ती है, काफ़ी घनी आबादी है। मुजफ्फरपुर नॉर्थ बिहार की राजधानी कही जाती है। तो तो सेकंड बेडरूम से मैं निकल रही हूँ और डोर को मैं क्लोज़ कर देती हूँ यहाँ पर। तो उसके बाद फिर चलिए चलते हैं, निकलते हैं डाइनिंग हॉल में। तो तीनों रूम जो है वो डाइनिंग हॉल में निकलता है। तो डाइनिंग हॉल से अब चलते हैं मेरे मास्टर बेडरूम की ओर। यहाँ पर एक पैसेज दिया हुआ है, इसमें मास्टर बेडरूम के जस्ट सामने कॉमन बाथरूम है, टॉयलेट एंड बाथरूम। तो ये कॉमन है और इंडियन स्टाइल का है।
बाथरूम क्या दिखाना, चलिए। उसके बाद आ, सामने से ही इस पैसेज से मास्टर बेडरूम में इंटर कर रहे हैं। तो ये मेरा मास्टर बेडरूम है। इसमें मैंने कोई भी वार्डरोब वगैरह नहीं बनवाया है अभी, क्योंकि अभी तो मुझे मैंने पहले ही कहा रहना है नहीं अभी यहाँ, तो फिर इन्वेस्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। स्पेस दिया हुआ है वार्डरोब का। और इसमें भी एक विंडो है जो बालकनी में खुलती है, इससे भी बालकनी अटैच है यहाँ पर देखिए।
ये वेस्ट साइड है दोस्तों।
और ये बालकनी भी, इसकी बालकनी भी काफ़ी लंबी चौड़ी बालकनी है और इस बेडरूम के साथ अटैच बाथरूम है जो कि वेस्टर्न स्टाइल का है। साइड में वॉश बेसिन भी सभी बाथरूम में दिए हुए हैं। और चलिए अब चलते हैं मास्टर बेडरूम की बालकनी की तरफ। तो ये बालकनी भी काफ़ी स्पेशियस लंबा चौड़ा बालकनी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
ये सामने हो गया north and this is west side.
और यहाँ पर कुछ लोकेशन इस तरीके का है, मंदिर का गुंबद आपको दिख रहा होगा और ये मंदिर है सामने, तो काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ का माहौल काफ़ी शांत माहौल है। स्टेशन भी यहाँ से लगभग डेढ़ से दो किलोमीटर दूर है और मुजफ्फ़रपुर जंक्शन और नेशनल हाईवे जस्ट पाँच मिनट की दूरी पे है। तो स्कूल वगैरह भी, प्रभात तारा स्कूल जो कि मुजफ्फ़रपुर का सबसे जाना माना स्कूल है जहाँ से मेरी पढ़ाई हुई है, वो भी यहाँ से लगभग 800 मीटर की दूरी पे होगा। तो चलिए अब roomtour तो मेरा ख़त्म हो गया। यही मेरा छोटा सा प्यारा सा आशियाना है जिसे हमने लास्ट ईयर परचेज़ किया था। और देखिए यहाँ पर दीपावली में मम्मी डैडी ने आकर दिया जलाया था, तो वही दिया यहाँ पर रखा हुआ है। तो फिर इस बेडरूम से निकलते हुए इसी तरीके से डाइनिंग हॉल में आ जाते हैं और डाइनिंग हॉल कुछ इस तरीके से है। डाइनिंग हॉल में भी एक खिड़की दी हुई है और, और ये वॉश बेसिन पे मैंने ये जो टाइल्स है ये खुद से लगवाया है, ये बिल्डर के द्वारा प्रोवाइड नहीं किया गया था। और ये विंडो जो है वो यहाँ पे स्टेयर्स हैं, तो इस तरह इस तरीके से ये विंडो भी यहाँ पर दिया हुआ है, ओपन हो सकता है। और काफ़ी हवादार और स्पेशियस लंबा चौड़ा एरिया है, आप देख सकते हैं। तो आप लोग बताइएगा आप लोगों को मेरा घर कैसा लगा। और घर को मैंने <laughs> लॉक कर दिया है और इधर से स्टेयर्स हैं जो मेरे फ्लैट के जस्ट बगल से नीचे की ओर तरफ जाते हैं और सामने से ये गैलरी है कुछ इस तरीके से, देखिए अगल बगल में फ्लैट्स हैं। तो चलिए नीचे उतरते हैं लिफ्ट से।
इसमें दो अपार्टमेंट को कंबाइन करके बनाया हुआ है और हमारे अपार्टमेंट जो है उसमें अभी लिफ्ट नहीं लगा है, काम चल रहा है। और इसके बगल से भी स्टेयर्स हैं यहाँ पर, आप देख सकते हैं। और फर्स्ट वाला जो अपार्टमेंट बना हुआ है उसके लिफ्ट से अभी काम चल रहा है और शायद लिफ्ट में कुछ प्रॉब्लम है, काम चल रहा है तो लिफ्ट यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। तो चलिए स्टेयर्स से मैं उतर जाती हूँ और इधर का जो फ्लैट है उस तरफ से भी स्टेयर्स दिए हुए हैं, तो कुल मिलाकर तीन तरफ से यहाँ पर स्टेयर्स हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। होप मेरा ये थ्री बी एच के का अनफर्निश्ड hometour आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करिए और मैं जा रही हूँ अपने घर और जल्दी मिलती हूँ आपसे एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Stay connected, bye bye.